हेलो Dear Learner, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः एक न्यू वीडियो में जो कि Answer key है। और ये Answer key जो कि diploma special education HI यानी कि D Ed special education HI जो कि सेमेस्टर थर्ड का पेपर है, जिसमें रेगुलर 2019-21 batch and supplementary 16 18 17 19 and 18 20 batch के स्टूडेंट्स के लिए ये पेपर है, जो कि 22/10/2021 को हुआ है। और आप जानते हैं कि दो घंटे का पेपर है जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस एक एक नंबर वाले ज़्यादा हैं। और ये पेपर का जो नेम है ये है टी जीरो नाइन, इसका कोड है, curricular strategies and adaptations of lessons for children with hearing impairment, ये इसका नेम है। तो चलिए देखते हैं हम आखिरकार कौन कौन सा इसका जवाब सही है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एंड सही गलत या यूँ कहें कि फिल इन द ब्लैंक्स, तो ऐसे तीन टाइप के आपको क्वेश्चंस मिले होंगे। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से सही हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक, और यदि आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले समय में या हमेशा आपको ऐसी वीडियो जो भी अपलोड होंगी तुरंत आपको मिल जाएंगी। तो देखते हैं, चलिए। ये हमारा इंग्लिश वर्जन है, बट मोस्टली देखते हैं यहीं से हम। एंड जो ज़्यादा डिमांड रहती है वो Hindi वर्जन की। तो ये देखिए हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा Hindi वर्जन, देखते हैं हम इसको, जिसमें हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि पाठ्यक्रम जो बच्चों की आवश्यकताओं एवं रुचि को केंद्रित करता हो। आप जानते हैं कि आजकल ऐसे कौन सा पाठ्यक्रम होता है जो बच्चों के अकॉर्डिंग होता है, उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, उनके नीड के अकॉर्डिंग सब कुछ होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? हमारा सीधा सा ऑप्शन डी सही है, क्या? बाल केंद्रित पाठ्यक्रम, यानी कि जो चाइल्ड सेंटर्ड करिकुलम हमारा होता है वो टोटल चिल्ड्रन बेस्ड होता है। ठीक है, यहीं पर हमारा है दूसरा, कहता है कि स्पष्ट कीजिए, यानी कि एक्सप्लेन कीजिए या explain the is an example. क्या क्या इसका एग्जाम्पल है, मतलब अगर स्पष्ट कीजिए, जैसे इस तरीके का आपको प्रश्न कभी पूछा जाता है तो ये किस तरीके का प्रश्न होगा। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए खुले अंत वाले यानी कि ओपन एंडेड जो क्वेश्चन होते हैं, और जो बी वाले होते हैं ये सीमित जवाब वाले, एक लिमिट आंसर वाले होते हैं, या जो सी होता है अप्रत्यक्ष प्रश्न होते हैं, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दूसरा का हमारा जो सही जवाब होगा option A is the correct answer, खुले अंत वाले। स्पष्ट कीजिए, मतलब अब आपको स्पष्ट करना है, एकदम खुला है एरिया, आप बताइए, स्पष्ट कीजिए जितना करना है, तो ये मतलब है। आप देखिए इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं तीसरा। तीसरे में क्या है, कहता है कि रचनात्मक एवं योगात्मक मूल्यांकन डॉट डॉट पर आधारित है। देखिए एक चीज़ का ध्यान दीजिए, रचनात्मक एवं योगात्मक मूल्यांकन आप कब करेंगे, किसी न किसी पर बेस्ड होगा ना। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए छात्रों की संख्या पर आधारित है, ऑप्शन बी कक्षा अनुदेशन पर आधारित है, या फिर ऑप्शन सी अभ्यास की श्रेणी, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो तीसरा का जो हमारा सही जवाब होगा option B is the correct answer. क्या कहता है, कक्षा अनुदेशन यानी कि क्लासरूम इंस्ट्रक्शन। देखिए इसी के आधार पर हम रचनात्मक एवं योगात्मक मूल्यांकन करते हैं। रचनात्मक मूल्यांकन क्या होता है, जो हमारा शिक्षण प्रक्रिया के दौरान चलता रहता है। लेकिन योगात्मक क्या होता है, जो लास्ट में जो वार्षिक परीक्षा होता है, जिसको हम लोग फाइनल एग्जाम कहते हैं, वो होता है। लेकिन वो अनुदेशन के आधार पर ही तो होता है, इन्हीं पर आधारित है वो। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, चौथा क्या कहता है कि विविधता का मतलब है जो डाइवर्सिटी होती है उसका क्या मीन्स है। चौथा जो हमारा है, तो देखिए हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए समूह में एकरूपता, अगर एकरूपता है तो फिर विविधता कैसी, ये होगा नहीं। ऑप्शन बी देखिए समूह में विविधता, ये सही लग रहा है। सी देखिए समूह में शक्ति, ऐसा थोड़ी है। डी उपरोक्त सभी। तो जो चौथा है, चौथा का हमारा सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन बी समूह में विविधता। अब देखिए अब पांचवा देखते हैं हम क्या कहता है। पांचवा बहुत तेज भगता है। पांचवा कहता है कि लेखन पूर्व गतिविधियों में डॉट डॉट का समावेश है, यानी कि लेखन से पूर्व, जैसे कहते नहीं कि प्री रिक्विजिट, तो वो लेखन से पूर्व कौन कौन सी गतिविधियां होती हैं, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें जो कि जिसका किसका समावेशन है। तो पांचवा का जो हमारा देखते हैं हम कि पहला है जैसे कि चित्र की नकल करना, तो ये भी है। ऑप्शन बी कहता है बिंदु जोड़ना, ये भी है। सी नमूने का अनुरेखण यानी कि नमूने का नकल करना, ये भी है। तो डी हमारा सही हो जाएगा क्योंकि ये सभी चीज़ें लेखन से संबंधित ये की जाती हैं पहले, तभी हमारा राइटिंग स्किल अच्छा हो पाता है। अब देखिए बहुत ही बढ़िया सवाल है छठवां कि मोतियों को रंग के अनुरूप विभाजित करना। जैसे कि हमारे पास एक माला है और उसकी सपोज की पचास मोतियां हैं और पचास मोतियों को अलग-अलग रंग के आधार पर विभाजित करना है कि इनको अलग-अलग कर दीजिए। तो इस गतिविधि का उपयोग डॉट डॉट संवेदना के लिए किया जाता है। अब सोचिए आपको कहा जाएगा कि रंग के अनुरूप करिए, तो आप जब देख पाएंगे तभी तो कर पाएंगे, सुन के थोड़ी आप रंग को देख पाएंगे ना, तो स्पर्श करके आप रंग का पता लगा सकते हैं। तो सीधा सा मतलब है कि हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। दृष्टि मतलब जो हमारा विजन होता है, जो हमारा सी मतलब देखना होता है या साइट होता है जो हमारा, तो ये दृष्टि से रिलेटेड होता है।
आप देखिए इसके अलावा ये तो बहुत ही मतलब सरल है जो कि आप तुरंत कर लिए होंगे। सातवां क्या है कि किंडरगार्टन पद्धति ने किसने प्रस्तावित किया, सीधा सा मतलब है किसने, फ्रेडरिक फ्रोबेल ने। तो ये सातवां का क्या हो जाएगा हमारा, C is the correct answer. अब देखिए अब क्या है हमारा आठवां। आठवां क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्यक्रम विकास का सिद्धांत नहीं। यहाँ ध्यान दीजिए, जो करिकुलम डेवलपमेंट के प्रिंसिपल्स हैं इनमें देखना है कि कौन सा नहीं है, जो कि आठवां हमारा है। हमारे पास पहला है संभाषण का सिद्धांत, ऑप्शन बी उपयोगिता का सिद्धांत, ऑप्शन सी गतिविधि का सिद्धांत, ऑप्शन डी संवेदना प्रशिक्षण का सिद्धांत। तो आठवां का हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा, D is the correct answer. संवेदना प्रशिक्षण का सिद्धांत ये पाठ्यक्रम विकास के अंतर्गत ये इसका सिद्धांत नहीं है, ये तो हमारा एक सेंसरी ट्रेनिंग के अंतर्गत ये अलग चीज आता है। ठीक है, आप देखिए क्योंकि दस क्वेश्चन होते हैं एक एक नंबर के, तो इस इन्हें भी देख लेते हैं। नौवां क्या कहता है हमारा कि पाठ्यक्रम अनुकूलन में डॉट डॉट अनुकूलन शामिल होता है। अगर हम करिकुलम एडॉप्टेशन करते हैं तो आखिर और क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं, तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अभ्यासक्रम, ऑप्शन बी अध्यापन की पद्धति एवं तकनीक, ऑप्शन सी मूल्यमापन, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे जो नौवां है उसका क्या हो जाएगा सही जवाब, डी। क्यों? क्योंकि सारी चीज़ें हम शामिल करते हैं इसमें। दसवां देखिए क्या कहता है कि फेफड़ों का आकार क्या होता है। अगर इस तरीके का प्रश्न है तो यह किस तरीके के प्रश्न का उदाहरण है। भाई आपसे ही कोई सवाल पूछ ले कि फेफड़ों का आकार क्या होता है, ये सारे आपके मैनुअल्स में दिया हुआ है, अगर आप पढ़े होंगे तो, कि फेफड़ों का, फेफड़ों का आकार क्या होता है, तो ये किस तरीके का है, जहाँ पर क्या होता है, तो वो सीधा सा प्रश्न आ जाता है। तो अगर आप इसे देखेंगे तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाए, प्रत्यक्ष रूप से सीधा सीधा पूछ लिया सवाल। अब यहाँ पर देखते हैं सही और गलत, ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। सही गलत में इसको आपने क्या किया है देख लीजिए, और इसकी फाइनल आंसर की भी आ जाएगी, या यूँ कहें कि सीधा रिजल्ट आ जाता है। ठीक है, तो इसमें सही गलत में पहला क्या है कि संभाषण एक ऐसी गतिविधि है जो संकल्पना कौशलों का विकास करती है। जरूरी नहीं कन्वर्सेशन से इस चीज़ का विकास हो ही, क्योंकि जो कंसेप्ट होता है बहुत मुश्किल होता है इससे टोटली विकसित करना, तो इसलिए ये जो है हमारा गलत है। लेकिन एक चीज़ और है इसमें कि जो भी क्वेश्चन पेपर बनाता है उसका परसेप्शन क्या होता है कि वो क्या सही मानेगा। कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन हो जाते हैं जिनमें बहुत सारी राय हो जाती हैं कि उसका क्या होगा। फिलहाल अब यहाँ पर हम इसे गलत मानते हैं। दूसरा देखते हैं, कहता है कि मूल्यमापन के निरीक्षण तकनीक में वास्तविक रिकॉर्ड समाविष्ट है। बिल्कुल ये सही बात है।
सही है। तीसरा देखिए, आंतरिक सहसंबंध जो एक विषय के विभिन्न टॉपिक के बीच स्थापित किया जाता है उसे सर्पिल संबंध, सर्पिल नहीं कहते इसको, इसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चौथा देखिए, मॉन्टेसरी पद्धति प्राथमिक शिक्षा पर जोर देती है। आप जानते हैं कि जो मॉन्टेसरी पद्धति है वो शिशुओं की शिक्षा पर जोर देती हैं। तो शिशुओं, शिशु क्या होते हैं, वो तो प्री प्राइमरी में आते हैं, तो यहाँ पर तो प्राथमिक शिक्षा की बात कर रहा है, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। पांचवा देखिए, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम बच्चे के अध्ययन क्षमता पर आधारित होता है। ये तो बिल्कुल सही है क्योंकि ये इसी पर जोर देता है। अब देखते हैं हम जो कि ये आपका रिक्त स्थान है, जिसमें पहला क्वेश्चन है कि विषम चित्र ढूंढो, मतलब बहुत सारे चित्र बने हैं, कुछ अलग-अलग ढूंढना है, तो जानते हैं ये कब ढूंढ पाएंगे आप, जब आपको उन चीज़ों की पहचान होगी, या तो ऐसे हो सकता है शब्दों के चित्र हों, किसी तरीके के चित्र हों, तो ये किस किस के विकास की गतिविधि है इस तरीके का। तो ये क्योंकि अगर आपके देखा जाए तो प्री रीडिंग स्किल की बात करता है, विषम चित्र ढूंढो। इसके अलावा और भी हो सकता है, बट वही मैं बात कह रहा हूँ कि ये संभावित Answer key है, बट एक अनुमान के आधार पर यही हो सकता है, लेकिन इसके अलावा भी माना जा सकता है। वो डिपेंड करता है कि क्वेश्चन पेपर जिसने सेट किया है उसका आधार क्या है, किस पर जोर दिया है वो, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर हमारा प्री रीडिंग स्किल होगा, एक पूर्व पठन कौशल क्या होगा, पूर्व पठन कौशल, ठीक है। अब देखिए दूसरा, देखिए दूसरा क्या है कि घंटीनुमा वक्राकार रेखा का मध्य क्षेत्र अगर बेल कर्व का होता है और मिड एरिया का होता है, तो आप मिड एरिया मतलब जानते हैं क्या होगा, जो प्राप्तकर्ताओं का प्रतिनिधित्व तो एवरेज टाइप का होगा। एवरेज मतलब क्या होता है, औसत। तो यहाँ पर क्या हो जाए, कक्षा के औसत प्राप्तकर्ता होंगे वो। एवरेज लिख दीजिए या औसत लिख दीजिए, औसत, ठीक है। अब देखिए तीसरा देख लीजिए, डॉट डॉट आधारित मूल्यमापन बच्चे द्वारा प्राप्त की गई जानकारी पर आधारित है। ये सेम टू सेम लाइन लिखी है, अगर आप मैनुअल पढ़ेंगे तो ये क्या होता है, आधारित मतलब किस आधारित, तो यहाँ पर ज्ञान आधारित, इसको आप नॉलेज कह सकते हैं, नॉलेज बेस्ड कह सकते हैं, ठीक है। चौथा देखिए, कहता है कि डॉट डॉट के माध्यम से बच्चे को समग्रता का अनुभव प्रदान किया जाता है। अब किसके माध्यम से? तो आप समग्रता तब देंगे ना जब उसको कम से कम कार्य अनुभव कराएंगे। तो ये आपका भी मैनुअल में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाए, वर्क एक्सपीरियंस कह सकते हैं या कार्य अनुभव। ठीक है, अब देखिए पांचवा क्या कहता है, ये तो आपने कर ही लिया होगा कि प्रौद्योगिकी ने ज्ञान को आसानी से सुगम बना दिया है। कौन से प्रौद्योगिकी का मतलब इंग्लिश क्या होता है, टेक्नोलॉजी। और इसके पहले हम क्या लगा देंगे, ये तो पूरा हो जाता है आईसीटी, इसका मतलब इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी तो लिखा है, या हिंदी में कह सकते हैं सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ने ज्ञान को आसानी से सुगम्य बना दिया। फिलहाल यहाँ पर जो आंसर होगा, या तो आप आईसी लिख दें, ठीक है, या तो आप आ, सूचना और संसार आ, संचार लिख दें, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, तो ये हमारा आंसर रहे आज के। बाकी आप शॉर्ट आंसर है कर लिए होंगे, तो आप देखिए कितने आपके सही हैं, आ, कितने आप सही कर पाए हैं। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट पेपर के सॉल्यूशन में। Thank you so much, तब तक के लिए जय हिंद।